उंदा कहानी और नुसरत के बेहतरीन अभिने के लिए देखने लायक है अकेली नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अशुन मिश्रा आप देखने हिंदी खबर वैसे तो किसी भी फिल्म की कहानी सबसे मुख्य वजा होनी चाहिए फिल्म को देखें या ना देखने की लेकिन जब किसी उंदा कहानी में बेहतरीन अभिने का तड़का लग जाए फिर तो फिल्म निश्चित ही देखनी बनती है कुछ ऐसी कहानी है अकेली फिल्म का आपने सांदर अभिने और कॉसल के दम पर इंडरस्ट्री में धीरे धीरे जगा बना रही नुसरत फरूचा की इस फिल्म के लिए जितनी तारीब की जाए कम है फिल्म के दामदार टीजर रिलीज होने के बाद से उनके फैंस इसकी कहानी को और करीब से जानने के लिए मचल रहे थे अब जानते ही क्या है फिल्म में कहानी फिल्म युद्ध ग्रस्त इराक में अकेली फसी एक भारती लड़की की कहानी है जिसे जीने के लिए कई सारे मुर्चों पे अलग अलब मुस्किलों से लणा पड़ता है फिल्म की शुरुवाती सीन में ही नुसरत भरूचा को इराक में आई-एस-आई-एस के लोगो द्वारा गीरा दिखाया जाता है बैक्ग्राउंड से कुछ चीक की आवाज भी आती और फिर कहानी फ्लैस बैक में चली जाती है जोती अरोड़ा यानि नुसरत भरूचा पंजाब के एक छोटे से सहर की रहने वाली लड़की है जो नौकरी के सिलसले में इराग पहुसते हैं इराग पहुसते ही जोती का सामना उस मोहौल से होता है जहां बंबिस्पोर्ट और कतले आम आम बात है जोती को अपनी फैक्टरी में ही काम करने वाले एक पाकिस्तानी लड़के से प्यार हो जाता है पर इससे पहले की प्रेम कहानी परवान चड़े फैक्टरी में आईस आईस के लड़ाखू का हमला हो जाता है और फैक्टरी के सारे मुड़ों का कतल कर देते हैं और फिर महिलाओं को अपने कबसे में ले लेते हैं महिलाओं के साथ जबजस्ति करने की कोशिस के करम में जोतिकी हाथों एक IS-IS एजेंट का कतल हो जाता है अब कहानी एक नया मोड लेती है खुबसूरत टर्न और ट्विस्ट के साथ बुनी गई कहानी थियर्टर में आपके अंदर एक अजीब सी खलवली पैदा करती है अब बात करते हैं प्रफॉर्मेंस कैसा रहा अकेली नुसरत की वज़स से भी देखे जाने लायक है हर सीन के अनुसार अपने चेहरे पर इमोशन उकेरती नुसरत भरूचा फिल्म दर फिल्म अपने अबने कौसर का प्रमार देती जा रही है बताते हैं कि अकेली में नुसरत भरूचा के अलावा निसान दहिया और इस्राइल अबनेता ता शाही हलेवी और अमीर गुत रस भी एहम किरदार में नजार आने वाले है फिल्म की एक यूस्पी याभी है कि इराग के लोकेशन को कैमरे में बड़ी खुप शूरती के साथ कैट किया गया है कैमरा वर्क, बैक्ग्राउंड, स्कोर और लोकेशन भी फिल्म की कहानी को धार देने में मुख भूमिका नहीं बात है और हिंदी खबर की तरफ से हम इसे चार रिटिंग देते हैं या फिल्म आपको जरूर देखनी चाहिए कैसे बिशम परिशिकियों में हम मुसीबस से सामना करके लड़के अपने जीवन का नया रास्ता निकाल सकते हैं अगले फ्राइडे फिर मिलूँगा आपको एक नई फिल्म के रिव्यू के साथ तब तक आप देखते रहें हिंदी कब